हेलो दोस्तों, welcome to my channel Civiconcepts. दोस्तों आज के वीडियो में मैं ट्वेंटी बाई फोर्टी के एक प्लॉट के अंदर आपको प्लानिंग करके बताऊंगा कि प्लानिंग करते कैसे है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि प्लानिंग कैसे होता है। तो दोस्तों ये जो है मेरा ट्वेंटी बाई फोर्टी का प्लॉट है और ये जो दोस्तों उसका रोड साइड है, ये डायरेक्शन भी दी गई है। ये रोड साइड जो है वो साउथ डायरेक्शन है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है और बैक साइड में हमारा नॉर्थ है। तो इसके अंदर में प्लानिंग करना है और प्लानिंग के अंदर जो हमारी रिक्वायरमेंट है दोस्तों वो है हमें मिनिमम एक हॉल, ड्राइंग रूम एक चाहिए, बेडरूम हमें दो बनाने हैं, किचन हमें दोस्तों एक बनाना है, बार डब्ल्यू सी दोस्तों हमें कंबाइन बनाना है, वन पार्किंग एक लेनी है, स्टेयर लेनी है। मतलब इतनी चीजें है दोस्तों इसके अंदर हमें प्लान करनी है। ओके, तो डायरेक्टली दोस्तों प्लानिंग करने से पहले मैं आपको एक बताऊंगा कि एक रफ प्लानिंग आप तैयार कीजिए, उसके बाद आप फाइनल प्लानिंग पे चाहिए। तो रफ प्लानिंग कैसे करते हैं पहले मैं वो आपको बता देता हूँ। ओके, तो रफ प्लानिंग के लिए दोस्तों आपको करना करना पड़ेगा, सिंपली आपको एक प्लॉट यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा रफली, बिना स्केल के आपको यहाँ पे एक प्लॉट, अपना जो प्लॉट है वो ड्रॉ कर दीजिए, उसके डायमेंशन दे दीजिए। यहाँ पे उसका बीस फीट है, राइट, यहाँ पे उसका चालीस फीट है, ओके, बिना डायमेंशन के यहाँ पे यहाँ पे उसका रोड है। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे, मार्जिन छोड़ देते हैं। तो मैं मार्जिन छोड़ूंगा यहाँ से, उसका चार फीट का जो मार्जिन है मैं यहाँ से छोड़ देता हूँ। बैक साइड भी हम छोड़ देंगे मार्जिन करीबन तीन फीट के करीब। तो ये बचा दोस्तों, बचा थर्टी थ्री फीट। ओके, मतलब थर्टी थ्री फीट और ये बीस फीट, इसके अंदर ही हमें इतनी, इसके अंदर हमें इतनी चीजें है दोस्तों इसके अंदर फिट करनी है मार्जिन छोड़ने के बाद। ओके, तो फिर क्या करेंगे, हम सोचेंगे हमें कौन सी चीज कहाँ पे रखनी है। तो मैं चाहूंगा कि मेरा जो स्टेयर है वो इस साइड रहे, ठीक है, ये मेरा स्टेयर है। मैं चाहूंगा कि उसके बाजू में ही क्या हो गया, मेरा किचन आ जाए, राइट। यहाँ पे मैं किचन दे देता हूँ और यहाँ पे जो स्पेस बचेगा उसके अंदर दोस्तों हम पार्किंग दे देते हैं, ठीक है। तो ये मेरा प्लानिंग एक हो गया। तो अब इसको डायमेंशन हमें देना पड़ेगा। तो मैं स्टेयर का जो मिनिमम डायमेंशन है दोस्तों हम ले लेंगे स्टेयर मिनिमम, ये जो डिस्टेंस है छह फीट बाय मैं नौ फीट लेता हूँ, मतलब छह फीट ऐसा नौ फीट ऐसा, राइट। तो नौ फीट तो कॉमन हो गया कि यहाँ हमें नाइन नौ फीट रखनी है क्योंकि कंटिन्यूटी जो वॉल है वो मेंटेन करनी पड़ेगी, नौ फीट का आएगा। अब सोचना है कि इसकी विड्थ कितनी रखे दोस्तों, टोटल कितना है दोस्तों यहाँ पे बीस फीट टोटल है। तो ये छह और ये सात और ये सात, सात सात चौदह हो गया, चौदह और छह बीस हो गया। तो ये हमारा कंप्लीट प्लॉट जो है दोस्तों यहाँ पे कवर हो गया। ये मतलब सात बाय नौ का सात बाय नौ का स्टार जो दोनों आ गए, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, बार डब्ल्यू सी कंबाइन यहाँ पे देना है, ओके, और यहाँ पे हमें ड्राइंग रूम भी देना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूँ और यहाँ पे हम देंगे <clears throat> जो <clears throat> बाथ डब्ल्यू सी है दोस्तों वो हम देंगे करीबन चार फीट चार फीट बाय सात फीट का एक बाथ डब्ल्यू सी हम देंगे। और यहाँ पे एक स्पेस छोड़ देंगे क्योंकि डायरेक्टली हमें जो ड्राइंग रूम है वहां से एंट्री हमें लेना नहीं है। तो यहाँ पे मैं छोड़ूंगा करीबन चार फीट बाय तीन फीट का और एक स्पेस छोड़ देता हूँ, राइट। ये हो जाएगा W C plus bath. Okay, तो ये चार चार हो गया कितना दोस्तों, ये हमारी आ, चार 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 कितना हो गया, आठ फीट के करीब हो गया, नहीं ये सात, ओके वर्टिकल लेना है ना, सात फीट बाय सात फीट दस फीट हो गया, मतलब ये तो फिक्स हो गया, ये दस फीट है। ये कितना बचेगा दोस्तों, यहाँ पे चार फीट है, तो ये टोटल कितना है बीस, बीस में से हम चार निकाल देंगे तो बचेगा सोलह फीट। तो ये हमारा ड्राइंग रूम आ गया, ठीक है। इस तरह से हमें प्लानिंग करना है दोस्तों। ये डायरेक्टली हमें टोटल इसलिए ले रहा हूँ कि बाद में हम वॉल इंसर्ट करने के बाद जो एक्चुअल एरिया बचेगा उसको हमको वो मिलेगा, वॉल हमें इंसर्ट होगी इसके अंदर, मतलब ये एक्चुअल तो एरिया तो नहीं होगा बट उसके अंदर वॉल आ जाएगी। उसके बाद दो बेडरूम है तो हम क्या करेंगे उसको बीच में से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। बीच में से डिवाइड करेंगे तो इसे हम बेडरूम दे देते हैं वन या फिर बेडरूम, और इसको हम नाम देंगे कॉमन बेडरूम, ओके। तो इसके डायमेंशन डिसाइड करेंगे। ये टोटल कितना है दोस्तों, बीस फीट है। तो ये जो है दोस्तों ये दस फीट तो फिक्स हो गया कि हमारी जो वीथ है वो दस फीट रहेगी। अब हाइट की बात करें तो कितना हो जाएगा, नौ फीट, ये तीन फीट कितना बारह, बारह और सात उन्नीस, उन्नीस को हमें माइनस करना है, थर्टी थ्री फीट में से उन्नीस माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा करीबन चौदह फीट, ओके। ये चौदह फीट हमें यहाँ पे मिल गया, ठीक है। ये चौदह फीट हमारी, मतलब दस ऐसा चौदह ऐसा, तो टेन बाई फोर्टीन का हमें यहाँ पे प्लॉट देना है। अगर आपको जानना है कि मिनिमम साइज कितनी होनी चाहिए तो मैंने ये टेबल भी दोस्तों ये बना दिया है। अगर आपको इसका जो क्राइटेरिया है, राइट, मीटर में भी दिया है और फीट में भी दिया है, मतलब कहाँ से कौन से रूम का कितना डायमेंशन रखना है दोस्तों, ये जो है उसके अंदर आपको मिल जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि जैसे कि ड्राइंग रूम है तो उसकी तेरह फीट बाय पंद्रह फीट का भी आप रख सकते हैं, उन्नीस फीट बाय तेईस फीट तक आप रख सकते हैं। बेडरूम है उसको नाइन फीट बाय ग्यारह फीट से लेके तेरह फीट बाय पंद्रह फीट का, इस तरह से अलग अलग रूम के जो डायमेंशन है दोस्तों यहाँ पे दिए गए हैं। ये मतलब एक स्टैंडर्ड तो नहीं है, मतलब स्टैंडर्ड डायमेंशन है जो आप प्रीफर कर सकते हैं। इसके बीच में अगर आप कोई भी डायमेंशन लेते हैं तो वो सही रहेगा, इससे ज्यादा भी आप बना सकते हैं, पर इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो आपको यूजफुल होगा प्लानिंग के अंदर, ओके। तो इसको मैं यहाँ पे बाजू में रख देता हूँ इसको भी। चलिए, तो ये मेरा दोस्तों पूरा का पूरा प्लानिंग हो गया, ओके। तो मैंने कौन सा रूम कहाँ रखना है क्या, अभी अब डोर विंडो की पोजीशन भी हम डिसाइड कर लेते हैं। यहाँ पे मैं पांच फीट का यहाँ पे मैं एंट्रेंस प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। पांच फीट का यहाँ पे मैं एंट्रेंस, मतलब एंट्री जो है दोस्तों यहाँ से होगी, ओके, यहाँ से मेरी एंट्री होगी। और जो किचन है दोस्तों यहाँ पे है, स्टेयर जो है तो वो तो नॉर्मल रहेगा। और जो ड्राइंग रूम है दोस्तों उसके अंदर हम यहाँ से एक एंट्री गिरा देंगे, ठीक है। यहाँ से एंट्रेंस होगा, मतलब यहाँ पे उसका डोर जो होगा यहाँ पे होगा। इसको डी नाम दे देता हूँ। ओके, और जो है ये तो पूरा ओपन स्पेस ही रहेगा, राइट, ये पूरा ओपन स्पेस ही रहेगा। यहाँ से एंटर हो गए, यहाँ से जाएंगे। यहाँ पे इसका दरवाजा है दोस्तों, मैं यहाँ से दे देता हूँ, इसको डी वन नाम देता हूँ, इसको भी मैं डी वन नाम दे देता हूँ। और इसका जो एंट्रेंस रहेगा वो यहाँ पे रहेगा, राइट। और विंडो की पोजीशन तो हम बाद में डिसाइड करेंगे कहाँ कहाँ रखनी है, राइट। तो ये तो दोस्तों हमने एक रफ प्लानिंग कर लिया। अभी इसको ध्यान में रख के हम प्लानिंग स्टार्ट करेंगे। हमारा जो रूम हमें रखने हैं वो, ठीक है, ये इसको यहाँ पे रेफरेंस रख देते हैं और यहाँ से स्टार्ट करते हैं। इसको मैं जरा पोजीशन में ले लेता हूँ जिससे मुझे थोड़ा इजी रहेगा कि आपको बताने को कैसे हमें प्लानिंग करना है, ठीक है। इसको ऐसे भी रख सकते हैं आप। तो मतलब ये जो है दोस्तों ये हमारा इस साइड से हमें प्लानिंग करते जाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो मार्जिन छोड़ देते हैं दोस्तों, कितना मार्जिन हमें छोड़ना है, तो चार फीट। तो हम स्केल दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है एक सेंटीमीटर बराबर एक फीट का स्केल लिया है। तो मैं यहाँ पे एक सेंटीमीटर बराबर एक फीट है, तो मुझे छोड़ना कितना है दोस्तों, चार फीट। आगे से चार फीट छोड़ना है, तो मैं चार सेंटीमीटर के करीब मैं यहाँ से छोड़ दूंगा। तो मैं यहाँ से चार सेंटीमीटर छोड़ देता हूँ, ठीक है। चार सेंटीमीटर छोड़ के एक रफ लाइन में यहाँ पे बना देता हूँ ऐसे, ठीक है। कुछ भी आपको डार्क नहीं करना जब तक आपका प्लानिंग फाइनलाइज नहीं हो जाता, ठीक है। ये मैंने मार्जिन छोड़ दिया। अब पीछे वाला मार्जिन छोड़ना पड़ेगा हमें। पीछे वाला मार्जिन कितना छोड़ना है, तो तीन स्केल हमारा है एक सेंटीमीटर बराबर एक फीट, पीछे कितना छोड़ना है हमें तीन फीट, तो तीन सेंटीमीटर मैं पीछे से छोड़ देता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं तीन सेंटीमीटर छोड़ देता हूँ। ओके ओके, ये मैंने तीन सेंटीमीटर छोड़ दिया। अभी इसके बीच इसके अंदर हमें प्लानिंग करना है। ओके, तो <clears throat> क्या करना है, उसके बाद आपको लेना है छह बाय नौ फीट के हमें एक यहाँ पे स्टेयर आएगा, उसके बाद किचन आएगा और यहाँ पे पार्किंग आएगी। तो मैं वो पार्किंग में आपको बता देता हूँ। तो ये छह सेंटीमीटर, छह बाई सात सेंटीमीटर, मतलब सात ऊपर इधर एक लाइन आएगी हमारी सात, और यहाँ पे भी एक सात पे एक लाइन आएगी, ठीक है। यहाँ से भी ले लेते हैं सात सेंटीमीटर। ओके, ये हमको एक लाइन मिल जाएगी किचन की। ओके, उसके बाद दोस्तों ठीक है, ये हमें लाइन मिल गई। यहाँ पे मैंने मार्जिन छोड़ा, ये हो गया। अब ये टोटल कितना है दोस्तों, सात और तीन दस फीट है, राइट। ये दस फीट है, दस फीट पे और एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। यहाँ से दस फीट लेना है हमें, ये और एक मैं दस फीट की जो लाइन है यहाँ से मैं ड्रॉ कर देता हूँ। ये दस फीट, ये दस फीट, ठीक है। इसको एक लाइन बना देते हैं।
ओके, ठीक है। और बाकी बचा दो दोस्तों वो बेडरूम के लिए हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये दो बचेंगे वो बेडरूम के लिए हो जाएगा। तो <clears throat> यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो अभी ये कितना है हमारा, हमारा नौ छः फीट है, तो यहाँ से मैं छः फीट छोड़ देता हूँ। यहाँ से छः फीट मतलब स्टेयरकेस के लिए छः फीट मतलब यहाँ पे आएगा करीबन, ये छः बाय नौ का है मतलब, ठीक है। यहाँ से भी ले लेते हैं छः फीट तो इजी पड़ेगा। ये मेरा स्टेयर का डायमेंशन हो गया। वहां से सात फीट हमें छोड़ना है, तो सात फीट मतलब यहाँ पे आएगा, ठीक है। और बाकी जो बचा दोस्तों पार्किंग में जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे क्या छोड़ना है हमें, ये कितना है चार फीट, यहाँ से चार फीट लेना है हमें, ये चार फीट, ये चार फीट, ओके। इसको हम ज्वाइन कर देंगे, ओके। ये तो हमारा ड्राइंग रूम आ गया। और बेडरूम में क्या करना है हमें, बेडरूम में हमें क्या करना है, आ, दस फीट का बेडरूम है तो ये टोटल बीस फीट है, टोटल बीस सेंटीमीटर है, तो हम दस फीट पे एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। दस फीट एक दस फीट, ओके। दस फीट पे एक लाइन बना देंगे, दस फीट यहाँ पे हो जाएगा दस फीट, तो इसको हम ज्वाइन कर देंगे इस तरह से, ओके। तो इनिशियली हमने जो हमारा प्लानिंग रफ प्लानिंग किया था उसके मुताबिक हमने क्या किया यहाँ पे वो बना दिया है, ठीक है। अब इसको हम साइड में रख देंगे, या फिर आप यहाँ से भी इसको जरा यहाँ से भी रख सकते हैं कि यहाँ पे आपको थोड़ा रेफरेंस वो देता रहे कि कैसे आपको क्या करना है, ठीक है। तो मैं पहले किचन का प्लानिंग मैं आपको बता देता हूँ। तो हमने तो इसके हिसाब से ये बना दिया है। अब हम इसके अंदर वॉल इंसर्ट करेंगे, राइट। तो वॉल इंसर्ट करना है तो हम वॉल इंसर्ट करेंगे दोस्तों। देखिए जो आउटर वॉल है दोस्तों, आउटर वॉल जो है दोस्तों वो हम लेंगे नाइन इंच की होती है, पर मैं यहाँ पे एक फीट की ले लेता हूँ, राइट, क्योंकि वो इजी पड़ेगा, ओके। उसके बाद जो इनर वॉल है दोस्तों, इनर वॉल जो है दोस्तों होती तो है, इनर वॉल हमारी होती है चार इंच की होती है, मैं उसको छह इंच की ले लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे स्केल नहीं बैठेगा बराबर, ओके। तो <clears throat> start करते हैं, आउटर वॉल से स्टार्ट करेंगे। जितनी भी आउटर वॉल है दोस्तों हम वो लेंगे नाइन एक फीट के करीब, तो एक फीट के करीब हम वो ले लेंगे, दोस्तों एनलार्ज इसलिए किया है कि आपको अच्छे से पता चले कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये थोड़ा एनलार्ज हमारा ड्राइंग रहेगा, ठीक है। इसको हम खींचेंगे। दोस्तों देखिए मैंने ये इसको पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है, राइट। वो जो हमने लाइन डायग्राम ड्रॉ किया था अब हमने उसको फाइनलाइज कर दिया है। ओके, अब दोस्तों एक बार हमने वॉल इंसर्ट कर दी है। अब दोस्तों इसका डायमेंशन नाप के हम इधर लिखते हैं। तो पहला तो क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल डायमेंशन देखते हैं कि कितना है। तो ये करीबन देखिए यहाँ पे चौदह फीट के करीब है, बराबर। और ये डायमेंशन दोस्तों हमारा कितना बचा, नौ फीट। तो हमारा जो रूम की साइज आ गई वो आ गई चौदह feet by now feet. Okay, इसकी साइज नाप के देखेंगे क्योंकि वॉल इंसर्ट करने के बाद हमारी रूम की साइज चेंज हो जाएगी। तो ये हमारा हॉरिजॉन्टल कितना रहेगा, चौदह फीट ही रहेगा। वर्टिकल हमारा चेंज होगा, कितना होगा, आठ फीट और तीन इंच। तो ये हमारा चौदह फीट बाय आठ फीट बाय तीन इंच। ओके, ड्राइंग रूम का भी साइज नाप लेते हैं, कितना बचा हमारा ड्राइंग रूम, हमारा बचा साढ़े नौ साढ़े नौ फीट है और ये चौदह फीट है। तो ये हमारी साइज आ गई नौ फीट छह इंच बाय चौदह फीट और तीन इंच। ओके, ये हमारी ड्राइंग रूम की साइज। किचन की भी नाप लेते हैं। किचन हमारा करीबन छह फीट का है और ये ऐसा हमारा कितना है, सात फीट का। तो हमारा किचन हो गया छह फीट बाय सात फीट का। ओके, बाद डब्ल्यू सी का भी नाप लेते हैं, कितना है, तीन फीट और ऐसा कितना है, छह फीट। तो छः फीट बाय तीन फीट का जो है हमारा बार डब्ल्यू सी आ गया, राइट। तो दोस्तों ये था, हमने प्लानिंग पूरा कंप्लीट कर दिया कि कैसे हमें प्लान करना है। ओके, अब इसके अंदर दोस्तों हम विंडो कहाँ कहाँ प्रोवाइड करनी है वो तो आप इजीली डिसाइड कर सकते हैं कि यहाँ पे देखिए बेडरूम है तो यहाँ पे एक विंडो आ जाएगी, यहाँ पे एक विंडो आ जाएगी, ठीक है। तो वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे प्रोवाइड करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा हम दो दो ढाई मीटर की जो विंडो है, दो तीन फीट की, तीन फीट या चार फीट की भी आप विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं, वो तो मैं आप इसको वीडियो में नहीं कवर करूंगा। दूसरी बात दोस्तों कॉलम की आती है, कहाँ कहाँ कॉलम रखे, तो आप पोजीशन में आपको बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ हम कॉलम रख सकते हैं। देखिए कॉलम एक यहाँ पे हो सकता है, एक यहाँ पे रख सकते हैं, ओके, दूसरा यहाँ पे रख सकते हैं। कॉलम का लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ जी। तो दोस्तों कॉलम के भी मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ कहाँ रखेंगे। तो कॉलम दोस्तों हम लेंगे three hundred by three hundred, मतलब एक फीट बाय एक फीट का। तो हम कॉलम रखते हैं वन बाय वन, हम कॉलम के स्टार्ट करेंगे कॉर्नर पे से। तो ये एक कॉलम तो दोस्तों हमारा कॉर्नर पे आएंगे, जितने भी कॉर्नर है दोस्तों वहां पे हमारे कॉलम जरूर आएंगे, ठीक है। तो ये हमारा एक कॉलम हो गया। यहाँ पे भी दोस्तों एक कॉलम हमारा आ जाएगा, ठीक है, three hundred by three hundred ये हमारा कॉलम हो गया। यहाँ पे भी एक कॉलम हमारा आ जाएगा, ओके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक कॉलम आएगा, ये हमारा फाइव है तो इसको हम ऐसे अंदर के साइड कर लेंगे, तो ये भी एक हमारा कॉलम यहाँ पे आ गया। यहाँ पे भी एक कॉलम आ जाएगा हमारा, ठीक है। यहाँ पे भी एक कॉलम आ जाएगा, बाहर भी रख सकते हो आप, इस साइड रखते हैं हम, ठीक है, ओके। यहाँ पे एक कॉलम आ जाएगा। और देखिए एक दो तीन, यहाँ पे भी एक हमारा एक कॉलम का जो लोकेशन है दोस्तों यहाँ पे आएगा इस तरह से, ओके। ये सरफेस यहाँ पे ये भी हमारा एक कॉलम आ गया दोस्तों। यहाँ पे है, मतलब आप यहाँ पे भी एक कॉलम हमारा लोकेट होगा, यहाँ पे एक कॉलम आएगा, ओके। और एक यहाँ पे एक कॉलम लगा देंगे हम, एक्स्ट्रा कॉलम, ठीक है। ये अंदर भी रख सकते हो, बाहर भी रख सकते हो आप लोग कॉलम। यहाँ पे भी एक लगा देते हैं कॉलम, ठीक है। कॉलम का दोस्तों लोकेशन भी आ गया, राइट। और यहाँ पे भी एक कॉलम हम लगा सकते हैं, ये जो पोजीशन है उसके अंदर, ठीक है।
ओके, और यहाँ पे एक लास्ट वाला कॉलम हम यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो मैंने आपको दोस्तों कॉलम कहाँ लोकेट करना है वो भी बता दिया है। ये दोस्तों सिंपल प्लान था कैसे हमें ऑपरेट करना है। ओके दोस्तों, ये दोस्तों कंप्लीट प्लान था, कैसे हमें एक एक्चुअल बिल्डिंग का मैंने प्लान करके बताया जो ट्वेंटी बाई फोर्टी का है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आप भी चाहते हैं कि मैं आपके लिए कुछ प्लानिंग करूं तो आप जरूर कमेंट कीजिए, मैं ट्राई करूंगा कि मैं आपको लिए एक प्लान प्रिपेयर कर पाऊँ, राइट। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए मेरा channel Civiconcepts.
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel Civiconcepts.